नमो नारान भक्तों, मैं हो स्वामी ब्रह्मान पुरी, महामंडलेश्वर, अर्वेदाचार आज भक्तों के विशे साग्रा पर संधिवाद पे चर्चा करते हैं क्या है संधिवाद, कैसे होती हैं यह बीमारियां और कैसे होगा इसका निदान क्योंकि हमारे जीवन में दुखी होने के बाद संपूर ब्यवस्था सिर्फ और सिर्फ दो सब्दों पे है पहला सब्द है चिंता और दूसरा सब्द है चिंतन चिंता इस विश्य पे करना होता है कि ये बीमारी हुई कैसे और चिंतन इस विश्य पे कि इससे मुक्ती होगी कैसे संधिधन वात अस्तु संधिवात संधिकार्थ होता है इन जोडों से वात का अर्थ होता है वायू से यह लोपेथ है जो अनली टू टाइप आर्थ्राइटिस टाइप वान एंड टाइप टू रेमो आर्थ्राइटिस आर्थ्राइटिस लेकिन अश्टा दस वात रोगे मधु मेहा त्रेउदसा आयरवेद में 18 प्रकार के वात रोग बताए जात लक्षन है चार अमल और पित कई जगें आप देखें कि चार भी से थोड़ा सा आप लोगों को अटपटा लगेगा कि स्वामी जी आज तक तो किसी ने चार से हमको आर्थ्राइटिस होने का इंडिकेशन बताए नहीं वह आपको इसलिए नहीं बताएंगे कि उनको दुका अस्ट्रा के कुछ शेत्र कोलापूर साइड में जाएंगे गोहाटी में अगर आप लोखरा की एरिया में जाएंगे कामाख्या साइड में जाएंगे पंजाब के एरिया में जाएंगे गुडगाओं के एंसी आर की एरिया में जाएंगे तो आहां का पानी पूर्ण पानी का टीडियस अगर नार्मल नहीं है और आप उसको पी रहें तो आपको बीमारिया ग्रसित करती है अब कुछ लोग यह मूर्ख कहते हैं कि मैंने तो आरो लगा लिया ज्यान से सुनियेगा मैंने तो आरो लागा लिया मैं सुद्ध जल का पान करता हूं नहीं यह आरो का पानी आपको कैंसर की और भी ले जा सकता है अगर आपको पूरा ज्यान नहीं है पद्धती के आधार से अगर इसके फिल्टर्स नहीं बनाए गए अगर आपने इसके अंदर सुद्ध सही समय पे इसकी स्वक्षता नहीं कि इसके फिल्टर्स को चेज नहीं किये है तो इसक खाई नहीं पड़ते हैं, और आपको कैंसर तक ले जा सकते हैं, इसलिए पानी चाहे आरवो का हो, या साधा हमेसा उबाल करके पीना चाहिए, ऐसा मेरा निवेदर रहेगा। संधिवात, आमरबात और घठियावात, हम कहते हैं ये ब्रिक्षि बोलते हैं, ये ब्रिक्षि कहते हैं, यूज मी, मैं इस सथीश की दवा हूँ, अगर आपने किसी बनस्पती को उठाया है, उसका पत्ता अगर कढवा है, तो नो डाउट वो बनस्पती रख्त दोसान तक हो कर सकता है वो बनस्पति जौर ना सखो सकता है अगर किसी बनस्पति को आपने उठाया है उसका स्वाद खट्टा है जैसे इमली तो इमली का बीज बहुत कामका है द्यान से सुनना कई बार आप लोगों को बिच्चु डंक मार जाती है आपके पास कोई उसे धी नहीं होती है अगर आपको बिच्चु डंक मार जाती है और इमली के बीज को रगड़ रगड़ करके गर उसका लेप उस पे चढ़ाते हैं तो बिच्चु का डंस भी उतर जात हम बात करते हैं शंधिवाद की आमरबाद की और गठियाबाद की दोस्तों इसका सबसे ज़्यादा रिलेशन डाइजेशन से है सबसे पहले आपका डाइजेशन सही नहीं होता है आपको बद्ध कोष्टिता हो जाती है हाइपरेसीडिटी बनती है जब हमारे सरीर की संरचना ऐसी है कि अगर हम उसे समय से भोजन नहीं करेंगे तो भी एसीडिटी बनेगी और ज़्यादा खाएंगे तो हाइपरेसीडिटी बनेगी और अगर यही दोनों चेस्ट पर जाकर टकराएं तो इसे हेपरेसीडिटी कहते हैं सिर पे टक्राएं तो माईग्रेन का सुरूप भी ले सकता है क्योंकि हाइपर एसीडिटी के बाद में कफ जादा मात्रा में बनता है और कफ जब ब्रेन तक चला जाता है उसी पहों माईग्रेन की उत्पत्तित होते हैं यानि इन तीनों बीमारियों की मा कोन है डाइजेस्ट आपका पाचन तत्प्त्र शुद्ध रहना चाहिए आहर बिहार में ध्यान रखना है आपको वातवर्धक चीजों का बिल्कुल सेवन ना करें वातवर्धक क्या है दाल की हम भात करते हैं आज हम हमारे घरों में जिन दाल को बड़े स्वाद से खाते हैं ना, उन दालों में जहन, दाल पत्ते नहीं हैं, तूट जाते हैं, हम जिस दाल को कुकर में बनाते हैं, वो फूट जाते हैं, और कुकर में उस दाल को बनाने के बाद उनका जो नेचुरल, 100% शत्तो एनरजी ह वो सिरी 15% प्राचीन परंपरा में अगर आप जाएंगे तो हमारे हां मिट्टी के बरतन में डाल बनाया जाता था और मिट्टी के बरतन के डाल को 48 गंटे तक रखा जाए तो उसके अंदर कैल्सियम इंग्रेडेंस नहीं खतम होगा, उसके अंदर फासपोरस नहीं खतम होगा, उसके अंदर के कोई भी इंग्रेडेंस खतम नहीं होते हैं, यानि वात वर्धक चीजों में आगया, चने की दाल है, अरहर की दाल है, मुमफली के दाने हैं, वैगन जो सबसे लोगों का प्रिव हो जने खेर, वैगन सबसे ज़एदा वात वर्धक है, उसका सेवन बिलकुल नहीं करना चागे, आलू में सबसे ज़एदा वात है, इस्तेमाल कमपल्सरी करें और चौक में लहसन का इस्तेमाल करें तो साइद आप इससे थोड़ा सनरक्षित हो जाएंगे सुरक्षित नहीं हां अब आपको इन बीमारियों से बचाने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया मेरी 42 एर सेज है मेरे 1940 में लग गए गाउं गाउं में जाकर के देखा ये कमीर के पास से तो सब कर लेता है लेकिन गरीब क्या करेगा हमारी मोरर मेटसिंस है हमारी बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल कमपनिया है भारत के अंदर जो सुदेशी होने का नारा लगाते हैं लेकिन सुदेशियों का ही खून पीते हैं ऐसा कहा जाता है कि पता नहीं क्या मिलता है इन गरीबों की लहू में मौका मिलने पर हर कोई दो गूट पी लेता है वो गरीब बिक्ति इसको कैसे यूज करेंगे कहां से लाएंगे इस बिसे पर मैंने रिसर्च किया गाउं गाउं में जा करके इन बनों में जा करके एक एक चीजें कठा की क्योंकि मित्रों मैं ग्रास्टूटर हूं मेरे पास तन्वन विद्या है धन नहीं है न था ना है न कभी होगा क्योंकि जहां सरस्वति हैं वहाल अच्वी रूप नहीं सिकते हैं हमने देखा कि एक गरीब आदमी कैसे इसका सेवन करेगा इसके लिए संधिवात के निदान के लिए हमने हमारी ब्रह्मान डारवेदा फार्मेंसी आई सो सर्टिफाइट से और शधियों का निर्मान किया अई आपको हम बताते हैं हमारी कंपनी के कुछ प्रोजक्ट के बारे में जिनको आपको बहुत ही जल्द जाती है जब तक ड्राइजेशन सही नहीं होगा तब तक आपका वात रोख खतम नहीं होगा उसके लिए हमारी कंपनी बनाती है मेरे स्रिसर्च क्यों है मेरे हाथ में द्वारा मेरी देखरेक से बनाए हुए यह पार्मुलेशन है ब्रह्मांड पाचक चूट जिसके अंद काली मिरच है पंच छार है सेधा नमक है घींग और तिरफला का समगेश है सुबे और साम भोजन के बाद आप एक चम्मच सुबे और साम को तीन ग्राम से पांच ग्राम तक गरम पानी से लेते रहें आपका कितना भी पुराना बद्ध कोश्टिता होगा डाइजेशन का प पुप्ति दिलाता है यानी संधिवात में इंटरनल मेटसीन में हम आपको यह देते हैं ब्रह्मांड पाचक छूट एक्सटरनल लुज में डॉक्टर साब को क्या देते हैं मसास आइलमेट और हम देते हैं आपको इसके लिए ब्रह्मांड दर्द नासक तेल के अंदर जिस तरीके से तंत्र में वेदो में साधना के छेत्रों में कहा गया है अगर किसी मंत्र का भावार्थ का अग्यान नहीं है तो आप जाब बिलकुल ना करें और अगर उच्चारन का अग्यान नहीं है तो मांसिक कर लें उच्चारन अगर गलत हो गया तो मंत्र का भावार्थ ब लॉंक, पिपर मिंट, आजवान का फूल, भीम सेनी कपूर, सफेद प्यास, समुद्र फेस, जात्यादी, मरिच्यादी, महा मरिच्यादी, विशगर्ब, गुरुच्यादी और इसकी डाइलूडिंग वेस है सरसो का तेल क्योंकि सरसो का तेल अपने आप में इतना बड़ा पेन किलर है, जितना पुराना होता है, उतनी जल्दी दर्द को नश्ट कर देता है गठियाबाद के लिए हम आपको ब्रह्मांड दर्दना सकते और ब्रह्मांड पाचक चून देते हैं, अगर पाचक चून का अभाव है तो इसके साथ आप तिरफला का भी सेवन कर सकते हैं, यह हो गया गठियाबाद के उपर निदान, अगर एजफेक्ट जादा है, जाद फीवर बना रहता है, बुखार भी आने लगते हैं, उसके लिए हम त्रिवोन किरती रस या त्रिवोन किरती गोधनती टेबलेट दिन में एक एक बार दे सकते हैं, तो अगर आप पीडित हैं संधिवाद से, तो आपको परेशान होने की जरूत नहीं है, क्योंकि ब्रह्मा डारवेदा, फार्मेंसी, बहुत ही कम लागत के अंदर, आपको संधिवाद की दवा पहुचाने के लिए आया है, क्योंकि हमारा उदेश, नर्ज सेवा, नारायन सेवा, मानो सेवा, मादो सेवा, अब दीखिए, इसमें एक आर्थराइटिस का और एक नया प्रकार होता है जिसमें डॉक्टर्स अभी थोड़ी देर पहले जिन चर्चाव में हमने कैल्सियम की बात करी थी, विटामिन्स की बात करी थी, उसी तरीके से आपको एक गुप्त शूत्र बता दे, आदमी की उचाई कभी नहीं वढ़ती, अटपटा लगा ना मित्रों आपको सुनके, फ हमारी जो फ्लेक्जेवल सर्वाइकल स्पाइन कोड है, इसके अंदर जो कैल्सियम की लेर होती है, वो थाउजेंट माइक्रो मिली मीटर में होती है, और जैसे जैसे हम भोजन करते हैं, हमारी यायू बढ़ती है, बाडी के एट मिनिरल्स डबलप होते हैं, यही लेर धीरे धीरे मोटी हो जाती है, और हमारी उंचाई बढ़ती है, अक्सर आपने देखा होगा, कि 22-23 साल तक जिस व्यक्ति की उंचाई बढ़ती रही, उसको कैल्सियम की कमी हो जाती है, उसी तरीके से आप कैल्सियम की जहां कमी हो गई है, उसे भी आर्थराइटिस नहीं का लिए उनके घुटने के नीचे के लिगामेंट्स घिस जाते हैं, डॉक्टर सीधा बोलते हैं, आप आप रेस्टन कराईए, आप इस नी को चेंस कराईए, इसके अलावा उनके पास कोई निदान नहीं है, वो भी एक टाइम लिमिट तक बाद में दूसरे पैर का भी करते हैं, ए आप उस नीदान को भी पाना है, तो सिरिफ हमारे हां से दो चीजियां होर मिलानी जाते हैं, ब्रम्हांड ददनासक तेल, ब्रम्हांड पाचक्चून, ब्रम्हांड अर्जुन पाउडर देना होता है, और ब्रम्हांड चिरायता पाउडर होता है, आप यहां थोड़ा सा थेरेपी कंपटीशन कह लीजिए या फिर मोरल मेडिसिन की कंपटीशन कह लीजिए लोग हमसे ये कहेंगे कि महराज जी अभी तो संधिवात में तिरफला और पाचक चूरुष की बात थी अब अरजुन और चिरायता का इसमें क्यारोड है क्योंकि मेडिकल में प्रेक्टिकल की जरूरत है भावनास्था की जरूरत है देखिए ये चिरायता या अरजुन का रोल अगर हम करते हैं तो जुर्मे करते हैं, बुखार के लिए करते हैं, लेकिन इसके अंदर फाइवर है, इसमें कैलसियम है, यह डाइजेस्टिब भी है, यह बलड पीरी फायर भी करता है, और सबसे ज़्यादा इसके अंदर कैलसियम की मातरा पाई जाती है, जब एक एसपेक्ट से वो हालत आती है, उस समय तक आदमी की उमर 45 के बाद हो जाती है, और 45 के बाद आदमी का बलड गाढ़ा होने लगता है, प्रोश्टेट के प्राबलम सोने लगते हैं, बोन में रोज दीख हो जाती है, हार्ड में प्राबलम्स आते हैं, सिवरम कोल स्टोर बढ़ने लगता है इसलिए अगर हमने चिरायटा के साथ अरजुन को कॉम्बिनेट कर दिया तो अरजुन में ही केलशियम की मात्रा अतिस्ट से पाई जाती है जरूरस से ज़्यादा पाई जाती है कैल्सियम बढ़ने लगेगा या दोनों दिया गया तो आपके नीचे घुटने के नीचे केलसियम के पूरती होने लगती है और आप नीचेंज करने से बज जाते हो। आप तीन लाख रुपया दे कर एक नी नहीं चेंज करवाते हो छे लाख से दोनों पेरों के नहीं और नार्मल से नार्मल सुविधाओं में मुक्सिमम एक महीने की संधिवाद की दवा ब्रह्मान डारवेदा की तरफ से मुश्किल से पंद्रा सु रुपये में आपके घर प महीने में लेकर ठीक होना उचित है या छे लाख रुपया दे करके ऑप्रेशन कराना उचित है इसलिए मैं सबसे निवेदन करूंगा ब्रह्मान डारवेदा की जो भी उश्य दिया है पैसा कमाने के उद्देश से नहीं जन सेवा के हिसाब से आए है आए नमो नारायन ब् विमारी के निदान और उपचार के साथ